हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने dainikstudypoint यूट्यूब चैनल में। और देखिए आज एक बार फिर एक वीडियो लेकर आए हैं और इस वीडियो में ना देखिए hssc के द्वारा ना CET Exam में बड़ा बदलाव किया जाएगा। तो क्या बड़ा बदलाव रहेगा ये जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक देखना। तो चलिए देखते हैं। तो देखिए इसमें बताया गया है कि हरियाणा सरकार ग्रुप सी और डी के पदों की भर्ती नियमों में सीईटी स्कोर तय करने के पुराने फैसले में कर सकती है बड़ा बदलाव। सामाजिक आर्थिक मानदंड के अंक सीईटी की परीक्षा में नहीं जुड़ेंगे। तो देखिए जो सामाजिक आर्थिक मानदंड के पहले तो 10 अंक होते थे, लेकिन इसको ना अब बदलकर 5 कर दिया गया है और अब ये अंक भी सीईटी की परीक्षा में नहीं जुड़ेंगे, ऐसा कुछ बदलाव किया जाएगा। आगे है ग्रुप सी और डी पदों की भर्ती के लिए सीईटी सिर्फ योग्यता परीक्षा मानी जाएगी। तो देखिए जैसा कि आप सभी को पता है कि ये जो सीईटी का एग्जाम होने वाला है ये ग्रुप सी और डी की भर्ती के लिए है और अब यह है एग्जाम सिर्फ योग्यता मानी जाएगी, ऐसा इसमें बताया गया है। आगे है हरियाणा सरकार ग्रुप सी और डी की भर्ती के नियमों में सीईटी स्कोर तय करने के पुराने फैसले पर बड़ा बदलाव कर सकती है। अभी सामाजिक आर्थिक मानदंड के जो अंक हैं इनके होते हुए कुछ कैंडिडेट ने ऐतराज जताया है कि लिखित परीक्षा में ज़्यादा अंक होने के बावजूद सामाजिक आर्थिक मानदंड के अंक न मिलने के कारण उनका चयन नहीं हो सका। तो देखिए किसी के भी यदि लिखित परीक्षा में ज़्यादा अंक आ जाते हैं और सामाजिक आर्थिक मानदंड के यदि कम नंबर हैं तो उनका फाइनल सिलेक्शन नहीं हो पाता था। इसी कारण ये जो 10 नंबर थे इनको ना अब 5 नंबर कर दिया गया है। और देखिए अब इन 5 नंबरों को भी सीईटी की परीक्षा के बाद जो एक और दूसरी परीक्षा होने वाली है उसमें जोड़ने का निर्णय लेगी। और देखिए यहाँ पर बताया गया है कि 5% अंकों को सीईटी की लिखित परीक्षा में जोड़ा जाए, बल्कि उसे क्वालिफाइंग टेस्ट तक सीमित किया जाए। जब आयोग दोबारा लिखित परीक्षा लेगा तब सामाजिक आर्थिक मानदंड के 5% अंक चयन सूची में जारी होने से पहले जोड़े जाएं। इस पर सरकार का सुझाव है और गंभीरता से इस पर विचार कर रही है। तो देखिए ये तो एक अच्छा फैसला है क्योंकि सीईटी का एग्जाम है ये क्वालिफाइंग माना जाएगा और इसके बाद जो दूसरा एग्जाम होगा उसमें ये जो एक्स्ट्रा नंबर है इनको जोड़ा जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स ये थी एक इन्फॉर्मेशन। ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना, शेयर करना और अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो चैनल को Subscribe कर लेना और बेल आइकॉन के बटन को दबा लेना ताकि हम कोई भी वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक आता रहे। Thank you.